नमस्कार फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग? मेरे चैनल पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं फिर आपके लिए लेकर के आई हूँ बहुत ही अमेजिंग से टिप्स और ट्रिक्स जिनसे हम पैसे बचा सकते हैं, बहुत सारे बचा सकते हैं। दोस्तों, महँगाई का ज़माना है, अगर कुछ पैसे बचाए जा सकते हैं तो क्यों ना बचाए जाएँ। तो सबसे पहले बनाते हैं बाज़ार से भी बहुत ही अच्छा सा एक वेजिटेबल पुलाव, जिसे हमने प्रेशर कुकर में बनाया है और जो 10 मिनट में बन करके तैयार हो जाएगा। तो एक कटोरी चावल को डेढ़ कटोरी पानी में अच्छे से वॉश करके भिगो दीजिएगा। उसके बाद में प्रेशर कुकर में डालिए थोड़ा सा घी, पनीर है तो पनीर डालिए, वरना आप स्किप कर सकते हैं। डाल दीजिए बड़ी इलायची, तेज़पात पत्ता और दालचीनी। हल्का सा भूनिए क्योंकि मुझे पनीर को थोड़ा सा गोल्डन करना है, मैंने इसको भून लिया है। अगर आप पनीर नहीं डाल रहे हैं तो बस उसके बाद जीरा डालिएगा और जीरा डालकर थोड़ी सी हरी मिर्ची डाल दीजिए। मैंने यहाँ पर बिना बिना प्याज लहसुन का बनाया है। अगर आप प्याज लहसुन डालना चाहते हैं तो इसी स्टेज पर प्याज लहसुन को भून लीजिएगा। फिर डाल दीजिए खूब सारी सब्जियाँ। जो भी सब्जियाँ आप खाते हैं या जो आपके घर के मेंबर्स पसंद करते हैं वो सब्जियाँ आप इसमें डाल दीजिए। और फिर जो हमारे सोक किए हुए चावल हैं ना, वो इसमें डालिए और नमक डाल करके आप प्रेशर कुकर को बंद कर दीजिए। फुल फ्लेम पर केवल हमको एक सीटी ही लेनी है और उसके बाद में इतना शानदार वेजिटेबल पुलाव बनकर तैयार होता है। आप ऑफिस से आ रहे हैं, थके हुए हैं, फटाफट से चढ़ा दीजिए। दस मिनट में आपका पूरा डिनर, लंच सब कुछ रेडी हो जाएगा अगर आप इसे बना लेंगे तो। केवल एक सीटी लीजिएगा, एकदम खिला खिला पुलाव बनेगा। ये देखिए कितना अमेजिंग सा टेम्पटिंग लग रहा है ना एकदम से। तो एक बार बनाकर ज़रूर देखिएगा, पसंद आए तो मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा कौन सा टिप आपको अच्छा लगा। वेजिटेबल पुलाव आपने बनाया तो इसे किससे खाया? मैंने तो इसे बथुए के रायते से सर्व किया है, आप चाहें तो दही से भी खा सकते हैं। ज़रूर से एंजॉय कीजिएगा, पसंद आए तो मुझे ज़रूर बताइएगा। नेक्स्ट पे दोस्तों, इन दिनों नींबू खूब आ रहे हैं बाज़ार में, तो मैं भी नींबू लेकर के आई थी। मैं इसे थोड़ा सा अलग तरीके से प्रिजर्व कर लेती हूँ। तो नींबू को हमें क्या करना है, आप जब भी नींबू लेकर के आए ना, अगर आप चाहते हो कि उसमें से पूरा रस निकले तो उनको थोड़ी देर गर्म पानी में भिगो दीजिए, जैसे कि मैंने भिगोया है। फिर मैंने यहाँ पर ली है एक छोटी सी शीशी, जो आती है ना एपी फिज की आती है या किसी भी ड्रिंक की आती है, छोटी छोटी सी शीशियाँ, उसके ढक्कन में छोटा सा छेद कीजिएगा, बहुत बड़ा हमको नहीं करना है। छोटा सा होल करने के बाद में चाकू को हमने गर्म कर लिया था और उससे होल कर लिया। फिर आप नींबू को जब काटेंगे ना, नींबू हमारे गर्म पानी में डालने के कारण सॉफ्ट हो गए और उसके बाद में इसके रस को चाहें तो आप स्क्वीजर से निकालिए या फिर आप हाथ से निकालिए। इस तरह से ना हाथ से भी रस इतना जल्दी और इतना अच्छा निकलता है, सारा रस पूरा निकल आता है। ये देखिए नींबू के बीज अलग हो गए हैं, रस अलग हो गया है। और अब इस रस को हम क्या करेंगे ना, एक बॉटल में भरकर रख लेंगे फ्रिज में। मैं तो इस तरह से पाँच छः बॉटल्स भरकर ना फ्रीजर में भी रख देती हूँ और वो फिर गर्मियों में बहुत अच्छे से काम आता है। बस उसमें होल मत कीजिएगा ढक्कन में, आप डेली यूज़ में जो करते हैं ना, यूज़ ले रहे हैं तो होल कीजिए, अदरवाइज़ नहीं। फिर देखिए सब्जी में डालना कितना आसान हो जाता है।
आसान काम हो जाता है, टाइम बच जाता है और पैसा भी बच जाता है। बार बार हम जब भून निकालते हैं ना तो कई बार ना जल्दबाजी में नींबू में रस रह भी जाता है। अब देखिए, बाज़ार से हम सिनेमन पाउडर लेकर के आते हैं, दालचीनी पाउडर तो बहुत महँगा मिलता है और उतना अच्छा भी नहीं होता है। फिर क्या होता है, बहुत बड़ा डिब्बा आ जाता है तो उतना यूज़ भी नहीं हो पाता है। तो आपके घर में जितनी अकॉर्डिंग है, जितनी नीड है, उसके अकॉर्डिंग आप सिनेमन को हल्का सा रोस्ट कीजिए, मिक्सी के ग्राइंडिंग जार में डालिए और इस तरह से एक शीशी में भर करके रख लीजिए। जितना आपको यूज़ होता है उतना आप यूज़ कीजिएगा, बहुत ज़्यादा भी नहीं लाना पड़ेगा। और देखिए इससे कितने पैसे बच जाते हैं हमारे। छोटे छोटे जुगाड़ होते हैं किचन में, घर में, जिनसे हम बहुत सारा पैसा बचा सकते हैं। तो हमें बचाना चाहिए क्योंकि महँगाई है भाई, थोड़ा सा भी बचेगा तो बहुत दूसरी जगह काम आएगा। हम अपने ऊपर खर्च कर सकते हैं, घर के डेकोरेशन पर खर्च कर सकते हैं। इसी तरह से जब भी हम बाज़ार से अमरूद लाते हैं, जो जामफल जिसको बोलते हैं, कई बार ना चार पाँच रखे रह जाते हैं, कोई नहीं खाता है तो उनका क्या किया जाए, उनको छील लीजिए। छीलने के बाद में एक छोटे छोटे टुकड़ों में काटिए, कढ़ाई में डालिए, उसी में एक गाजर और आधा सा चुकंदर भी ग्रेट करके डाल दीजिएगा। और इनको हम क्या करेंगे, थोड़ा सा पानी डालिए, पानी सिर्फ उतना डालिएगा कि जितने में ये हल्का सा डूब जाए। फिर इनको आप गैस पर चढ़ा दीजिएगा, बीच बीच में चलाते रहिएगा। और फिर देखिए इससे हम कितनी बढ़िया सी डिश बना करके तैयार करते हैं। तो ये देखिए अभी अच्छे से गल गया। जब आप देखिएगा चुकंदर गल जाए ना, इसका मतलब है कि हमारा सब कुछ आराम से अमरूद हमारे गल गए हैं और हमें इसमें इस स्टेज पर कुछ भी नहीं डालना है। और फिर हमें इसे ब्लेंडर से चलाना है। इसे मिक्सी से बिल्कुल मत चलाइएगा क्योंकि मिक्सी में चलाने से ना इसके बीज भी पिस जाएँगे जो हमारे डिश के टेस्ट को ख़राब कर देंगे। अगर आपके पास ब्लेंडर नहीं है तो आप इसे चलनी से दबा दबा कर छान लीजिएगा। और मैंने ब्लेंडर्स लाने के बाद में अब इसको छान रही हूँ। छानने से क्या होगा कि इसका जो बीज वाला पार्ट है वो ऊपर रह जाएगा और पल्प वाला पार्ट पूरा नीचे आ जाएगा। तो ये देखिए हमने इसको छान लिया। छानने के बाद में ये देखिए कितना सारा इसका गूदा निकल गया है। कुछ गाजर भी थोड़ी सी निकली है और उसके बाद में इसको डाल दीजिए वापस से एक पैन में। मैंने यहाँ पर आधी शक्कर और आधा गुड़ लिया है। इसको मीठा करने के लिए आप चाहे तो केवल शक्कर या केवल गुड़ भी ले सकते हैं। इसके बाद में हमने यहाँ पर काली मिर्च डाली, काला नमक डाला और मैंने यहाँ पर इतने मेरे चार अमरूद थे तो मैंने लगभग यहाँ पर एक टेबल स्पून शक्कर लिया, एक टेबल स्पून ही गुड़ लिया है। काली मिर्च, काला नमक डाल करके ना इसको पकने दीजिएगा धीमी आंच पर जब तक ये अच्छे से गाढ़ा नहीं हो जाता है। इसके बाद में इसमें थोड़ा सा डाल दीजिए नींबू का रस। इतना बढ़िया जैम बन के तैयार होता है ना दोस्तों कि आप बच्चों के टिफ़िन में रखिए, ब्रेड पर लगाकर खाइए। और हमें कितना पकाना है कि जब आप इसको प्लेट में डालो तो इसके किनारों से बिल्कुल भी पानी नहीं निकले, ये भी ठंडा होकर और भी गाढ़ा हो जाएगा। तो मैंने इसको उतार दिया था ठंडा होने के लिए। ये देखिए कितना बढ़िया सा जैम बन करके तैयार हुआ। मैं आपको ब्रेड पर लगा कर दिखाती हूँ।
फेंकने से अच्छा है कि हम कुछ अच्छा सा बना लें जो घर में काम आ जाए, क्योंकि देश में बहुत सारे लोगों को दोस्तों खाना नहीं मिलता है और फिर हम खाना को फेंकें तो बिल्कुल जमता नहीं है। इसके बाद इसे आप एक शीशी में भर करके रख लीजिए और बिल्कुल जब भी आपका मन करे पराठे से, पूड़ी से, किसी भी चीज़ से आप खा सकते हैं। नेक्स्ट पे दोस्तों कि हम जब बाज़ार जाते हैं तो बहुत सारे मसाले वगैरह लेकर के आते हैं, सांभर मसाला, कश्मीरी लाल मिर्च, अमचूर पाउडर मैं भी लेकर के आई थी। तो मैं इन्हें किस तरह से रखती हूँ, होता क्या है अगर आप इनको डब्बे में रख कर ही यूज़ करते हो ना तो इनके सबके डब्बे कई बार इनमें हव जो एयर जाती रहती है या डस्ट जाती रहती है तो गंदे हो जाते हैं, तो हमें इनको डब्बों में रखना पड़ता है। डब्बों में क्या होता है कि डब्बे जो हैं सील जाते हैं कई बार, तो हमें क्या करना है, इसके ऊपर के खाली वाला जो पोर्शन है उसको आप काट दीजिए। काट कर इसको रखिए किसी डिब्बे में। डिब्बे में रखने के बाद में अब प्रॉब्लम ये आती है कि एक जैसे इनके सबके पैकेट्स होते हैं जो हमें समझ नहीं आ पाते हैं। हम जब लेके आते हैं तो तो हमें याद रहता है, लेकिन बाद में जब हम यूज करने चलते हैं तो हमें समझ ही नहीं आता है कौन सा किचन किंग मसाला है, कौन सा सांभर मसाला, फिर हम उसकी खुशबू सूंघते रहते हैं। तो एक तरीका तो ये है कि इस तरह से आप इसका कट करके ना टुकड़ा इसी में डाल दीजिए। दूसरा तरीका है कि आप डिब्बे में भरिए, उसके बाद में इस तरह से टेप लगाइए और टेप से टेप के ऊपर परमानेंट मार्कर से इस पर लिख दीजिए आपने जो भी इसमें भरा हुआ है। जैसे मैंने इसमें गरम मसाला भरा है तो मैंने इसमें लिख दिया है गरम मसाला। तो इससे क्या होगा ना कि हमारा डब्बे भी डब्बा भी पूरा अंदर से ख़राब नहीं होता है, पैकेट भी रखा हुआ रहता है और जब भी आपको यूज़ करना हो फटाक से यूज़ करो। देखिए मैंने कितने अच्छे से सभी पर लिख लिया है और ये दिखने में भी बहुत अच्छे लगते हैं। उसके बाद नेक्स्ट स्टेप आता है दोस्तों कि हम सब बाज़ार से बहुत बहुत तरह की दवाइयाँ लेकर के आते हैं। हमारे घर में फर्स्ट एड बॉक्स भी होता है, उसमें भी हम दवाइयाँ रखते हैं। लेकिन होता क्या है कि जो दवाइयाँ जैसे बीपी शुगर की दवाइयाँ तो हम अक्सर रोज़ ही खाते हैं तो उनकी तो एक्सपायरी डेट की ज़रूरत नहीं होती है। लेकिन कुछ दवाइयाँ होती हैं जो इमरजेंसी के लिए रखते हैं तो उनकी लेकिन क्या होता है जब गोली खा ली जाती है तो जैसे अब उनकी एक्सपायरी डेट हमको पता ही नहीं चल पाती। जैसे इस पैकेट में से जब मैंने काटी ही थी तो इसकी एक्सपायरी डेट अब मुझे समझ ही नहीं आ रही है क्या है, बड़ी मुश्किल से मैं देख पाई हूँ कि इसकी एक्सपायरी डेट जून 2025 है। तो हमें क्या करना है कि जो एरिया जहाँ पर कोई भी गोली नहीं है उस एरिया में आप परमानेंट मार्कर से लिख दीजिए उसकी एक्सपायरी डेट। तो उससे क्या होगा कि आपकी फैमिली का कोई भी मेंबर जब उसे यूज करेगा ना तो उसे पता रहेगा कि इसकी एक्सपायरी डेट अभी है और फिर आपको भी पता रहेगा। हमें तुरंत में ऐसा लगता है कि हमें याद रहेगा, लेकिन सच में हम लोग खुद भी रख करके भूल जाते हैं। तो मैं इसी तरह से मैं क्या करती हूँ कि हर एक के ऊपर ना लिख कर रख देती हूँ, तो उससे हर मेंबर को पता रहता है। और दोस्तों एक ये गोली होती है सॉर्बिट्रेट करके, इसको आप अपने घर में हमेशा ज़रूर रखिए और एक ऐसी जगह पर रखिए जहाँ से फैमिली मेम्बर के हर फैमिली के हर सदस्य को पता हो, क्योंकि ये एक ऐसी गोली है जब कभी हमको हार्ट की प्रॉब्लम होती है तो सॉर्बिट्रेट खाने की सलाह ही डॉक्टर देते हैं। इसको मैं क्या करती हूँ, इसको लेकर के आती हूँ पूरा पत्ता, फिर भी मैं इसे एक पैकेट में रखती हूँ और उसके ऊपर एक्सपायरी लिख देती हूँ ताकि फैमिली के किसी भी मेंबर को बाई चांस मेरे को ही कोई प्रॉब्लम हो तो किसी भी सदस्य को पता चल जाए कि हाँ ये गोली यहाँ पर रखी है और वो मुझे इसको दे सके। इसी तरह से दोस्तों ये होता है कि हम जब टेप को यूज़ करते हैं ना और उसके बाद में जब उसे निकालना चाहते हैं तो इतनी बुरी तरह चिपकता है कि निकलता ही नहीं है। हमको उसका सिरा ढूँढने में ही घंटों लग जाते हैं, उससे टाइम भी वेस्ट हो जाता है और फिर आड़ा तिरछा निकलता है तो हमें काटना पड़ता है, जिससे पैसे की भी बर्बादी होती है। तो हमें क्या करना है कि यूज़ करने के बाद में ना, देखिए मैंने इसको यूज़ किया, यूज़ करने के बाद में टेप को थोड़ा सा खोलिए और इसको इस तरह से ना फोल्ड कर दीजिए। फोल्ड करने से क्या होगा कि इसका जो सिरा है बहुत जल्दी हमारी पकड़ में आ जाएगा और फिर आप यूज़ कीजिए और फिर से फोल्ड कर दीजिए। तो दोस्तों इस तरह से ना हमारा काम बहुत आसान हो जाएगा। तो दोस्तों ये थे टिप्स, पसंद आए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा।